नमस्कार दोस्तों मैं वाली का सेन गुपता लखनाउं से आज आप सभी दोस्तों के समंख्च रूबरू हूँ आईए दोस्तों आज मैं आपको जो कविता सुनाने जारी हूँ यह हिंदी कविता है मेरी और इसका शिर्षक है कस्ती की मन्जिल कस्ती की मन्जिल लहरों के भरों से या काट चपू की दाबे दाड़ी या साहिल से साजे दाड़ी नाओ के पाओ नहीं नाओ के पाओ नहीं पांख भी नहीं बहनी की तिब्रता किससे कहे वो ब्यधा कहा चाहे जाना चाहे क्या पाना जब जग हुआ बेगाना खुद से ही अंजाना बहती धारा और बहती जाए जाकरके कि मिल जाए शायद कोई किनारा किसी चितिस या दिशाओं के ढूढ़े किनारे शायद कोई धुब तारा ही पार उतारे जल की स्वयर लहडियां ध्वानी तरंगों की द्रोते गती की आवा जाही को क्यों कर दे बाधित देखो ना काट की नाओ होती है क्रोधित जाने क्यों संगतियों विसंगतियों के संग करके मार्गब रोधित आवा गमन के हर दर्सन से बोधित अनंत जल राशी की प्रिष्ट भूमी को कभी धुमिल कभी अभिलक्षित कभी गतीमान तो कभी जर चेतन की परिवासाओं को सुमेव करता परिवासित कभी लेहरों के संग कभी लेहरों के विप्रीत कभी लेहरों के विप्रीत बहने की जेश्ठा की पड़ा काश्ठा को करता प्रतिपादित पल पल तिल तिल आनंद में सदानंद के जूलों के पड़ी प्रेच में बड़ता करता पटाचेप समस्त जन्जावातों की कहानी का अपनी ही मौज में कौन अपनी ही मौज में कौन एक अकेला कश्टी मौन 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 अच्छा दोस्तों काफी अच्छा लगा आप लो लोगोंने सुना दिनी तनमेटा से यह कभी अच्छी बात है और मैं अब नमशकार करती हूं आप लोगों से अलविदा लेती हूं अपना और अपनों का ध्यान लगिए